श्री राधे राधे। भक्तों, श्रीमद् भगवद गीता भाव मंथन कार्यक्रम प्रारंभ कर रहे हैं। आप लोगों ने श्रीमद् भगवद गीता के दूसरे अध्याय के बाईसवें श्लोक को कल श्रवण किया था, जिसमें आपको बताया गया था, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णा न्यन्यानि संयाति नवानि देहि। जिसमें प्रभु ने कहा था कि जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नए वस्त्रों को ग्रहण करता है, वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीर को त्याग कर दूसरे नए शरीर को प्राप्त होता है। तो इसमें भगवान समझा रहे थे और हम लोग उस पर विचार कर रहे थे कि अर्जुन, जो पुराना शरीर छूटता है, नया बढ़िया शरीर मिलता है, तो उसमें तो दुख की कोई बात ही नहीं। और तुम जो सोचते हो कि इन लोगों को तुम मारोगे, तो इसके विषय में भी समझ लो, तुम किसको मार सकते हो? अरे शरीर इनका जो है उसके प्रारब्ध के अनुसार छूटेगा, तुमको केवल धर्म का पालन करना है, एक योद्धा के धर्म का। और ये जो सोचते हो कि इनको हम मार देंगे, तो तुम किसको मार सकते हो? इसके विषय में समझ लो कि जिसे तुम मारने काटने की बात करते हो उसको तो तुम कर, उस जीवात्मा को तो मार ही नहीं सकते हो तुम। तो तेईसवां श्लोक का पाठ अब हम लोग करने जा रहे हैं। आप भी ग्रंथ हाथ में लीजिए और मेरे पीछे बोलिए। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। अर्थात इस आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते अर्जुन, और तुम्हारे पास तो शस्त्र ही है ना युद्ध में, कहाँ से काट दोगे तुम इनको? इस आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते, इसको आग नहीं जला सकती। तुम मान लो अग्नेयास्त्र चलाओगे तब भी नहीं, कोई भी आत्मा अर्थात जीवात्मा नहीं जल सकता है।
इसको जल नहीं गला सकता। वायव्यास्त्र तुम चलाओगे या वरुणास्त्र चलाओगे, कैसे भी पानी की वर्षा होगी, उस पर जीवात्मा नहीं गल सकता। और वायव्यास्त्र के द्वारा सुखा नहीं सकते उसको, वायु नहीं सुखा सकता इस जीवात्मा को। भगवान समझा रहे हैं, नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। ये भगवान के द्वारा बोले हुए दिव्य श्लोक जो हैं भक्तों, इनको प्रतिदिन पाठ करने पर धीरे धीरे आत्मज्ञान में स्थिति हो जाती है। प्रभु समझा रहे हैं, न ए न एनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, न एनम, नैनम अर्थात न एनम, न एनम छिन्दन्ति शस्त्राणि अर्थात इसको, इसको का मतलब जिस जीवात्मा आत्मा को शस्त्र काट नहीं सकते हैं। छिंदंती का अर्थ है छेद करना नहीं, काटना। छेद करना तो हिंदी में हो गया, छिंदंती अर्थात काटना। इसको काट नहीं सकते हैं इस आत्मा को, कोई भी, कोई भी हथियार नहीं काट सकता। और यहाँ शस्त्राणि बहुवचन शब्द है, इसका तात्पर्य जितने भी अस्त्र हैं दुनिया में कोई इस जीवात्मा को नहीं काट सकते हैं, शरीर को ही केवल काटा जा सकता है। और न एनम दहति पावक, इसको आग जला नहीं सकती है। ये आत्मा के लिए बात लागू नहीं हो सकती है कि कोई हथियार इसको काट देगा। वैसे आप लोगों ने पाठ किया होगा ये दोहा की, काहन पावक जारी सक कान समुद्र समाए, कान करे अबला प्रबल कान समुद्र समाए। और पावक अर्थात अग्नि सब कुछ जला सकती, किंतु आत्मा को महाराज अग्नि क्या सूर्य देव भी जला नहीं सकते आत्मा को। तो सूर्यमंडल में भी जीव रहते हैं, इस शरीर से नहीं रहते, उनका शरीर दूसरा सूर्यमंडल में रहने योग्य अग्नि का शरीर होता उनका। इन जीवों के शरीर पांच भौतिक नहीं होते जो सूर्यमंडल में रहते हैं, अग्नि के बने होते हैं। गरुड़ पुराण में लिखा है कि जो गायत्री का जप करता है वो सबसे पहले शरीर शांत होने पर कुछ समय के लिए सूर्य में रहता है।
फिर ब्रह्मलोक में जाता है जहाँ उसकी मुक्ति होती है। इससे स्पष्ट है कि सूर्य में जीव रहते हैं, और वैज्ञानिक भले न माने, लेकिन पांच भौतिक ये मिट्टी वाला शरीर जो हम लोग इस समय धारण किए, ये शरीर नहीं वहाँ रह सकता, ये तो तुरंत खत्म हो जाएगा। किंतु वहाँ रहने योग्य शरीर सूर्य में रहने वाले दिव्य महान जीवों को मिलता है। अब ये बात भौतिक विज्ञान नहीं समझ सकता है, लेकिन ये सत्य है। न च एनम क्लेदयन्ति आपः, और न इसको गला सकता है जल। जैसे चीनी जल में डालो तो तुरंत गलने लगती है, पानी के अम्लीय स्वरूप में तो धातुएं भी गल जाती हैं, समुद्र के पानी में धातु भी गल जाती है। तेजाब, जैसे तेज आब होता है, जीवात्मा तेज आब में अर्थात तेजाब में भी नहीं गल सकती। न शोषयत मारुतः, हवा इस आत्मा को सुखा नहीं सकती है। हवा सब कुछ सुखा सकती है, कैसा भी प्राणी हो, वनस्पति हो, सब कुछ, लेकिन आत्मा को नहीं सुखा सकती। एक उपनिषदीय कथा है भक्तों कि एक बार सब देवता अपने अपने बल का बखान कर रहे थे। उसी समय एक बाल ब्रह्मचारी आ गए और उनके आगे एक तिनका रख करके बोले कि अपनी अपनी शक्ति इस तिनके पर दिखाओ। तो अग्निदेव ने पूरी ताकत लगाई, किंतु तिनका नहीं जला उनसे, जो कि सारे जंगलों को जला देते हैं अग्निदेव, वो तिनका नहीं जला पाए। वायुदेव ने पूरी शक्ति लगा दी, कितनी आंधी तूफान आती है वायुदेव के द्वारा, लेकिन तिनका नहीं उड़ा, भले ही आंधी तूफान आ गया। वरुण देव ने कोई कसर नहीं छोड़ी बरसात करने में, किंतु महाराज तिनका जैसे के तैसे वहीं टिका रहा, बहा ही नहीं, वो पानी में नहीं बह सका। और सब देवताओं का अहंकार खत्म हो गया। सब ब्रह्मचारी के चरणों में पड़ गए कि आप कौन है महाराज, हम लोगों की शक्ति काम ही नहीं कर रही, तिनका को हम नहीं कुछ डिगा पाए, गला पाए, उड़ा पाए। तब ब्रह्मचारी बाल रूप नारायण ने साक्षात दर्शन देकर बताया कि समस्त पंचभूत एवं उनके देवता स्वयं भगवान ने ही बनाए हैं। देवता भगवान की शक्ति से ही कार्य करते हैं, उनकी अपनी कोई शक्ति नहीं होती है। भगवान का शरीर अवतार काल में चिदानंदमय होता है, पांच भौतिक नहीं होता है। चिदानंदमय देह तुम्हारे, रहित विकार जान अधिकारी। राम जी किष्किंधा के घोर जंगलों के कंकड़ पत्थर वाले दुर्गम रास्तों पर चल रहे थे।
हनुमान जी ने दर्शन किया तो हनुमान जी चकित रह गए और हनुमान जी के मुख से निकला ये आश्चर्य, कठिन भूमि कोमल पदगामी, कवन हेतु विचरहु बन स्वामी। बात यह है कि पांच भौतिक शरीर हो तब तो उसके ऊपर कठिन भूमि का असर पड़ेगा, कंकड़ पत्थर का, लेकिन भगवान के अवतार का तो पांच भौतिक शरीर नहीं होता, दिव्य देह होता है। तो अन्य कोई कोमल पद वाला हो तब तो पैर फट जाते, लेकिन खून भी बहने लगता, असमर्थ हो जाता चलने में। लेकिन कोमल पद वाले भगवान तो दिव्य गात्र के थे ना, चिदानंदमय देह तुम्हारी, रहित विकार जान अधिकारी। तो महाराज हनुमान जी ने समझ लिया कि तेरह साल से जो जंगल में घूम रहे हैं उनका शरीर इतना, उनका कोमल इतना चरण, इतना कोमल चरण, ये कैसे हो सकता है? तो कठिन भूमि पर विचरण करने पर भी कोमल पद, तो निश्चित ही पांच भौतिक शरीर वाले नहीं हैं, इसलिए अवश्य चिदानंदमय देह वाले होंगे। तो हनुमान जी ने पहचान लिया कि प्रभु आपका शरीर तो दिव्य है, आप साधारण मनुष्य नहीं हो सकते हैं। जीवात्मा भी तो भगवान का ही अंश है भक्तों, तो जीवात्मा आत्मा के रूप में तो भगवान का ही अंश है ना, वो कैसे पांच भौतिक शक्तियों से प्रभावित हो सकता है? इसलिए पंच पंचभूत या कोई भी देवी देवता भी आत्मा को नहीं जाल जला सकते, काट सकते, गीला कर सकते। तो भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं, अर्जुन तुम ये मत सोचो कि ये तुम्हारे सम्मुख जो शत्रु रूप में खड़ी जीवात्माएं हैं इनको तुम काट दोगे। इन शत्रु रूप में खड़ी जीवात्माओं को न काट सकते हो, न गला सकते हो, न सुखा सकते हो वस्त्रों के द्वारा। इनके शरीर छूटने का समय आ गया है प्रारब्धवशात। इससे बढ़िया शरीर इन पूजनीयों को मिलने वाला है, जिनको तुम पूजनीय बता रहे हो ना, अब इनका शरीर छूट करके अच्छा शरीर मिलने वाला है। अन्य अन्य लोकों में भी जाएंगे, ऊर्ध्व लोकों में, वहाँ इनको दिव्य शरीर मिलेंगे। इस युद्ध के बहाने ये लीला होने जा रही है, इनका प्रारब्ध इस जगह पर इनको ले आया है। तुम इन जीवात्माओं को नहीं काट सकते, न गला सकते हो, न सुखा सकते हो।
इसी बात को भगवान ने अगले श्लोक में और अच्छी तरह से समझाया है। उसको हम कल पाठ करेंगे और भाव भी समझेंगे कल ही। आज पार्थ सारथी भगवान श्याम सुंदर और उनके प्रिय भक्त को दिव्य रथ पर विराजमान जो अद्भुत झांकी है, उसको स्मरण करते हुए, मानसिक दर्शन करते हुए, नमन करते हुए यहीं विराम दे रहे हैं। श्री राधे राधे। वृंदावन बिहारी लाल की जय, राधा रानी की जय। श्री राधे।